तुम्हें क्या लगा था मुझे पता नहीं चलेगा कुछ? तुम्हें क्या लगा था मैं झूठ बोल रहा हूं? तुम्हें क्या लगा था केवल तुम ही होशियार हो? गाइस ऐसे बहुत से सेंटेंसेस हैं जिनमें हम बोलते हैं तुम्हें क्या लगा था। इनको english में बोलने के लिए सबसे पहले आप बोलेंगे what did you think और उसके तुरंत बाद आप बोलेंगे अपना कंप्लीट सेंटेंस। गाइस ध्यान रखना है कि ये जो सेकंड पार्ट है सेंटेंस का, ये हमेशा पास्ट टेंस में ही बनेगा। बेशक सेंटेंस हमारा हिंदी का बोलने में प्रेजेंट या फिर फ्यूचर जैसा लगे, लेकिन बनेगा वो पास्ट टेंस में ही। कभी भी अगर किसी एक सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं और फर्स्ट पार्ट जो है वो पास्ट में होता है तो उसका सेकंड पार्ट भी हमेशा पास्ट में ही बनता है, क्योंकि पास्ट की बात चल रही होती है। उससे कोई मैटर नहीं है कि बोलने में वो प्रेजेंट जैसा लग रहा है या फिर फ्यूचर जैसा लग रहा है। चलिए कंफ्यूज नहीं करता हूं, कुछ एग्जांपल्स देखते हैं और समझते हैं। जैसे कि तुम्हें क्या लगा था मैं झूठ बोल रहा हूं? What did you think I was telling a lie? देखिए यहाँ पर सेकंड सेंटेंस जो है मैंने वो पास्ट में बनाया है, I was telling a lie. अगर आप बोलेंगे what did you think I am telling a lie तो आपका सेंटेंस गलत हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट सेंटेंस जो है वो पास्ट टेंस में है। इससे साफ क्लियर हो रहा है कि पास्ट की बात चल रही है। तुम्हें क्या लगा था मैं नहीं आऊंगा? What did you think I would not come? देखिए यहां पर जो है सेकंड सेंटेंस बोलने में फ्यूचर जैसा लग रहा है, लेकिन हम इसे पास्ट में बनाएंगे, इसीलिए मैंने वुड का यूज किया है। वुड जो है विल की पास्ट फॉर्म है। अगर आप बोलेंगे what did you think I will not come तो आपका सेंटेंस गलत हो जाएगा, क्योंकि यहां पर बात पास्ट की चल रही है। फर्स्ट पार्ट जो है सेंटेंस का वो पास्ट टेंस में है। What did you think?
What did you think I would say at this moment?
तुम्हें क्या लगा था मुझे पता नहीं चलेगा कुछ? What did you think I would not come to know anything? Come to know का मतलब होता है पता चलना, और यहां पर भी हमने वुड का यूज किया है क्योंकि पास्ट की बात चल रही है, विल का यूज नहीं कर सकते। तुम्हें क्या लगा था मुझे नहीं पता? What did you think I did not know? तुम्हें क्या लगा था ये सस्ता वाला है? What did you think this was cheap one? तुम्हें क्या लगा था आसान है ये? What did you think it was easy? तुम्हें क्या लगा था बिना मेहनत के मिल जाएगा सब कुछ? What did you think you would get everything without hard work? तुम्हें क्या लगा था मैं कुछ नहीं कहूंगा? What did you think I would not say anything? तुम्हें क्या लगा था केवल तुम ही होशियार हो? What did you think you are the only intelligent? तुम्हें क्या लगा था कोई नहीं देखेगा तुम्हें? What did you think no one would see you? इसके अलावा अगर आप प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, जैसे कि तुम्हें क्या लगता है वो पागल है, तुम्हें क्या लगता है मैं नहीं आऊंगा, तुम्हें क्या लगता है ये झूठ है, इस केस में आप सबसे पहले बोलेंगे what do you think और उसके बाद आप बोलेंगे अपना कंप्लीट सेंटेंस। ये वाला सेंटेंस आपका प्रेजेंट में भी हो सकता है, पास्ट में भी हो सकता है, फ्यूचर में भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि आपको बोलना क्या है। चलिए इसके भी कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसे कि तुम्हें क्या लगता है वो पागल है? What do you think he is mad? तुम्हें क्या लगता है मैं नहीं आऊंगा? What do you think I will not come? यहां पर वुड ना बोले क्योंकि यहां पर हम प्रेजेंट की ही बात कर रहे हैं, फर्स्ट पार्ट प्रेजेंट में है। तुम्हें क्या लगता है केवल तुम ही होशियार हो? What do you think you are the only intelligent?
तुम्हें क्या लगता है मुझे कुछ नहीं पता? What do you think I don't know anything? So guys, हमेशा की तरह होमवर्क की बारी, एक सेंटेंस आप सभी के लिए। तुम्हें क्या लगा था मैं तुम्हें कॉल करूंगा? आपको ये सेंटेंस english में ट्रांसलेट करना है हमेशा की तरह और कमेंट में लिखना है। देखते हैं कितने लोग सही ट्रांसलेट करते हैं। Best of luck. So guys, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको स्ट्रक्चर का यूज अच्छे से समझ में भी आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट में। सो गाइज, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then take care.